बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि शिक्षा शेरनी का वो दूध है जो पिएगा वो दहाड़ेगा। लेकिन आजकल हमारे देश में जो हो रहा है वो इशारा करता है कि इस शिक्षा रूपी शेरनी के दूध को ना कभी कोई पी पाएगा और ना कोई दहाड़ पाएगा। मैं बात कर रहा हूं देश में वर्तमान शिक्षा व्यवस्था की, और उसी में अभी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की ओर से यूजीसी, जो कि देश की 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटी में कामकाज को देखती है, क्या प्रक्रिया उसका कामकाज देखती है यूजीसी, उसने एक नोटिफिकेशन लेके आए हैं। और उस नोटिफिकेशन का मतलब है कि जो देश की 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ना चाहता है उसके लिए एक प्रवेश परीक्षा होगी। आपने देखा होगा कि मेडिकल के लिए, एमबीबीएस की पढ़ाई के लिए नीट का एग्जाम लेके आई थी मोदी सरकार, आईआईटी के लिए जैसे पेपर होता है उसी तरह से अब अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए भी एक पेपर होगा यूजीसी का। लेकिन उस फैसले को खासकर दलित बहुजन बैकग्राउंड से आने वाले जो छात्र हैं उनके लिए एक बुरा फैसला माना जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि इससे शिक्षा के ऊपर काफ़ी बड़ा हमला होगा और खासकर बहुजन समाज से आने वाले बच्चे जो हैं वो यूनिवर्सिटी की दहलीज को नहीं लांघ पाएंगे। तो एक बहुत बड़ा ज़रूरी सवाल हो जाता है और इस ज़रूरी सवाल का जवाब देने के लिए मेरे साथ डॉक्टर लक्ष्मण यादव हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी, बहुत धन्यवाद सुमित जी।
और डॉक्टर लक्ष्मण यादव को आप सब जानते हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में हिंदी के प्रोफेसर हैं और जाना माना एक नाम है, खासकर बहुजन मसलों से जुड़े हुए, देश के जो जन मानस से जुड़े हुए मसले होते हैं उस पर मुखर रहते हैं। तो लक्ष्मण साहब, मैं ये जब खबर पढ़ रहा था कि ये यूजीसी एक पैटर्न लेके आई है और उनका कहना है कि अभी अगर आपको जैसे बीए करना है, बीएससी करना है, बीकॉम करना है, जो अंडर ग्रेजुएट ह्यूमैनिटीज़ के जो पेपर होते थे उसमें अब कोई एक नेशनल एलिजिबिलिटी काइंड ऑफ कोई टेस्ट होगा जो पास करना ज़रूरी होगा। तो इस खबर को समझने के बाद क्या जहन में आया, क्या प्रतिक्रिया है, ये खबर है क्या असल में?
देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण घटना है पूरे शिक्षा जगत के लिहाज से। असल में हो ये रहा था, अब तक का एकेडमिक जो प्रैक्टिस रही है वो ये रही है कि दो तरह के बोर्ड काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
एक तो केंद्रीय स्तर पर है सीबीएसई, और राज्य का, हर राज्य का अलग-अलग अपना शिक्षा बोर्ड है।
जी। हम्म, हम्म।
तो सब जगह पर अलग-अलग सिलेबस रखे जाते हैं, कोई यूनिफॉर्म सिलेबस भी नहीं होता, इसलिए यूनिफॉर्म स्टडी जैसा कुछ नहीं होता।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ सिलेबस अलग है, हर जगह परसेंटेज अलग मिलते हैं, सबका पैटर्न भी अलग-अलग है।
जी।
तो सारे बच्चों को एडमिशन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में मिले, उसके लिए अब तक ये किया जाता था कि वो जो 12वीं में प्राप्त अंक हैं उनके, उन अंकों के आधार पर एक मेरिट बना करके इन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन मिलता था।
हम्म। हम्म। जी।
ये जो प्रावधान आया है, इस प्रावधान ने ये यह कहा है कि अब क्या होगा कि बारहवीं के अंकों के आधार पर आपको ग्रेजुएशन के लिए एडमिशन नहीं मिलेगा इन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में।
अच्छा, मतलब जैसे पहले मेरा जब एडमिशन हुआ था तो बारहवीं पे जितने मेरे नंबर आए थे उसके आधार पे बेस्ट फोर सब्जेक्ट्स के मार्क्स को काउंट किया गया और फिर उसके आधार पर मुझे एक कट ऑफ के हिसाब से एडमिशन मिला था।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अब ऐसा नहीं होगा।
बिल्कुल। अब अब क्या है कि इसके कई सवाल इस पूरे पैटर्न पर उठाए जा रहे थे और सवाल बहुत तार्किक भी थे, इसलिए प्रथम दृष्टया अगर दूर से आप देखेंगे तो ये व्यवस्था आपको बहुत अच्छी लगेगी।
हम्म। हम्म।
क्यों?
हम्म।
क्योंकि हर बो, राज्य बोर्ड में परीक्षा का पैटर्न अलग है, वो लोग अपने यहाँ के विद्यार्थियों को अलग पैटर्न पर नंबर देते हैं।
हम्म। हम्म।
इसलिए आप पाएंगे कि राज्यों के अंतर्गत भी कई बोर्ड में हैं, तो किसी जगह पर जो टॉप करने वाला विद्यार्थी है कहीं साठ, पैंसठ, सत्तर परसेंट पे टॉप कर रहा है, तो किसी राज्य में वो नब्बे परसेंट पे टॉप कर रहा है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
सीबीएसई एक ऐसा बोर्ड है जिसमें तो लोग कई बार तो अंठानवे परसेंट, निन्यानवे परसेंट, हंड्रेड परसेंट तक आ जा रहा है।
हंड्रेड परसेंट तक भी लेके आते हैं।
ये जो गैप था, ये जो अंतर था, इससे ये सवाल उठ रहा था कि जिन विद्यार्थियों के बारहवीं में नंबर कम आ गए, अब तो उन्हें मौका ही नहीं मिल पाएगा केंद्रीय विश्वविद्यालय में पढ़ने का।
हम्म। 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 हम्म।
इस चुनौती को दूर करने के नाम पर यह प्रावधान लाया गया कि भाई बारहवीं के अंक को कोई हम बहुत तवज्जो नहीं देंगे, अब एक ओपन एग्जाम होगा, एक परीक्षा दीजिए, मेरिट बनेगी, उस परीक्षा के लिहाज से फिर आपको मौका मिलेगा कि आप देश के किसी केंद्रीय विश्वविद्यालय में पढ़ सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये एक नई चीज आई है जिसको मोटे तौर पर अभी मैं इतना ही कह रहा हूं, अभी बहुत सारे प्रावधान इसमें हैं।
हम्म। हम्म।
अब इसको डिकोड करते हैं कि फायदा तो ये बेशक आपको देखने में लगेगा कि भाई अगर मान लीजिए हम बीमार थे, अच्छे बोर्ड में नहीं रहे, घरेलू स्थितियां कुछ ऐसी रही, विद्यार्थी के लेवल पर कोई दिक्कत रही और उसके बारहवीं में नंबर कम आ गए।
हम्म। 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 और उसने इस एंट्रेंस एग्जाम में अच्छा स्कोर किया, तो उसको जो वहां पे टॉपर होगा शायद उससे भी बेटर कॉलेज मिल जाए।
बिल्कुल।
तो सुनने में तो ये अच्छा लग रहा है ना।
बिल्कुल, पहले दू, दूर से देखने पर ये बहुत शानदार प्रक्रिया है जो बहुत न्यायप्रिय लगती है कि हमने एक ओपन एग्जाम कराया, उसमें सब लोग परीक्षा देंगे, उस परीक्षा में मौका मिला।
हम्म। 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 हम्म।
मान लीजिए किसी विद्यार्थी को कम पढ़ने का मौका मिला, कहीं पढ़ाई नहीं हुई थी, कहीं कुछ भी घरेलू स्थितियां ठीक नहीं थी, उन सारे विद्यार्थियों को हमने एक और मौका दिया, यहाँ तक अच्छा है।
हम्म। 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 हम्म।
अब इसका एक दूसरा पक्ष है जिस पर बात होनी चाहिए।
जी। हम्म।
वो दूसरा पक्ष ये है कि ये मौका कहीं ऐसा तो नहीं कि दो तीन बड़े सवाल हैं।
हम्म। हम्म।
पहला सवाल कि ये मौका कहीं ऐसा तो नहीं कि बारहवीं तक की परीक्षा पढ़ाई लिखाई को हाशिए पर ढकेल दे और बारहवीं तक का इंतज़ार केवल इसलिए किया जाए कि वो entrance central university entrance test देना है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो सारा फोकस अब इस टेस्ट पर हो जाएगा क्योंकि आपको इसी टेस्ट के नंबर पर एडमिशन मिलेगा।
हम्म।
तो बारहवीं तक की पढ़ाई हाशिए पर चली गई।
हम्म। तो मतलब स्टूडेंट के दिमाग में ये बात आ सकती है कि अगर यहाँ अच्छा स्कोर नहीं भी हुआ तो कोई बात नहीं है, और वो ग्यारहवीं से ही पता चले कि वो टेस्ट की तैयारी करने लग गए हैं।
असल में सुमित जी एक दिक्कत और है, हालांकि बहुत छोटी बातचीत में बहुत गहरे विषयों पर बात नहीं हो पाती तो कई बार हम लोग इशारा मात्र करते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे एक बात सोचिए, दुनिया भर में एजुकेशन पैटर्न अलग अलग है, कहीं एक जैसा नहीं है।
हम्म।
हम हमने जो एजुकेशन पैटर्न कॉपी किया है या हमने इवॉल्व किया है, उसमें ऐसा लगता है परीक्षा बहुत बड़ी चीज़ है, नंबर बहुत बड़ी चीज़ है।
हम्म। हम्म।
सारी लड़ाई, सारी रेस, सब कुछ घर से लेकर के विद्यार्थी के बाहर तक लगातार उसके ऊपर एक दबाव बनाया जाता है, तुम अच्छे नंबर ले आओ, अच्छे नंबर से तुम परीक्षा पास करो, तुम्हें टॉप करना है, तुम्हें ये करना है, और उसके आधार पर फिर एडमिशन पाना, और ये ये पूरा पैटर्न है।
हम्म। जी जी। हम्म। हम्म। पैटर्न।
इसके बीच में ये एक चीज़ आई है।
हम्म।
अब इसमें आप फिर से ये बात कह सकते हैं कि भाई ठीक है, एक एग्ज़ाम का पैटर्न तो दिया, लेकिन फिर मैं कह रहा हूँ कि ऐसा मैं नहीं कह रहा था कि बारहवीं तक की पढ़ाई नंबर के लिए नहीं थी, गुणवत्ता के लिए थी, और एंट्रेंस एग्जाम आ, आ जाने से वो गुणवत्ता खत्म हो रही, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
वो गुणवत्ता के लिए पहले भी कम हुआ करती थी।
हम्म।
अब एग्जाम्पल ले लीजिए, आईआईटीज में ये है, मेडिकल के कोर्सेज में यही पैटर्न है, और अभी यूपीएससी या कॉम्पिटिटिव एग्जाम को थोड़ी देर के लिए छोड़ते हैं, फिर हम उस पर आएंगे।
हम्म। हम्म।
ये दो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं।
हम्म।
मेडिकल की तैयारी बारहवीं के बाद आप करते हैं और इंजीनियरिंग की तैयारी बारहवीं के बाद आप करते हैं।
बारहवीं की बात करते हैं। हम्म।
दोनों में यही बात की गई है कि बारहवीं के नंबर से कोई मतलब नहीं है, आप एंट्रेंस दीजिए, उसमें आपकी मेरिट बनेगी, उस मेरिट में अच्छे इंस्टीट्यूट आपको मिलेंगे।
हम्म। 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 इससे जुड़े मेरे पास कुछ सवाल हैं जिस पे इसके थोड़ी देर बाद आऊँगा, बहुत ज़रूरी सवाल है। यहाँ मैं एक सवाल उससे पहले पूछना चाहता हूँ कि जैसे जो स्टेट बोर्ड हैं सबका, जैसे आप जिक्र कर रहे थे कि भाई अलग-अलग पढ़ाई का तरीका है, अलग-अलग बोर्ड हैं और सिलेबस भी बहुत बार अलग होते हैं, क्योंकि मैं हरियाणा बोर्ड से पढ़ा हूँ, फिर दिल्ली में आप सीबीएसई बोर्ड से आए हैं, तो बहुत अंतर मिलता है।
बिल्कुल।
वो हम जब क्लास में होते हैं तो वो पता चलता है कि इन्होंने वो स्टोरी पढ़ी, हमने नहीं पढ़ी, हमारे यहाँ तो था नहीं वो।
हम्म।
ऐसे में जैसे यूजीसी का ये कहना है कि जो एंट्रेंस एग्जाम होगा वो सीबीएसई बोर्ड के सिलेबस के आधार पे होगा, तो अगर सीबीएसई से जुड़े हुए जो लोग हैं उनके लिए तो वो ठीक है क्योंकि उन्होंने वो पढ़ा हुआ है, लेकिन जो बाकी बोर्ड के, वो कहीं उड़ीसा बोर्ड से, बिहार बोर्ड से, उत्तराखंड बोर्ड से कहीं से पढ़ के आएंगे, तो ऐसा तो नहीं होगा कि ये एंट्रेंस जो एग्जाम है एक बैरियर बन जाएगा और हो सकता है वो सीबीएसई पैटर्न के जो टेस्ट है उसको क्लियर ना कर पाएँ और उनको एडमिशन ही ना मिले।
हम्म। बिल्कुल, अब मैंने अपने शुरुआती वक्तव्य में ये वाली बात कही थी, आपने उसे सवाल के रूप में जब स्पष्ट किया है तो समझने में लोगों को आसानी होगी।
हम्म। हम्म।
इसका एग्जाम्पल हम फिर से लेते हैं। कई बार हम लोग ये बात कहते हैं तो लोगों को ये लगेगा कि आप तो हाइपोथेटिकल बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा, ये बहुत अच्छी व्यवस्था है।
हम्म। हम्म।
हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, नीट का एग्जाम्पल है, मेडिकल के लिए एंट्रेंस टेस्ट होता है सेंट्रलाइज।
हम्म। हम्म। जी।
तो क्या बारहवीं तक की परीक्षा है, जितने विद्यार्थी दे करके नीट में आ रहे हैं वो सारे यूपी सीबीएसई का सिलेबस पढ़े हुए हैं?
हम्म। हम्म।
नहीं पढ़े हुए हैं। तो आपने सेंट्रलाइज एग्जाम किस सिलेबस पर लिया? सीबीएसई पर।
हम्म।
और हर विद्यार्थी सीबीएस सीबीएसई का यहाँ नहीं आ रहा है, स्टेट बोर्ड का।
नहीं आ रहा जी।
और ऐसा भी नहीं कि स्टेट बोर्ड और इसमें अंतर नहीं होता। तो एक तो ये बिल्कुल स्पष्ट बात है।
हम्म हम्म। हम्म
तो जो नुकसान नीट के परीक्षा में राज्य के बोर्ड से पढ़े हुए विद्यार्थियों को होता है, अपनी क्षेत्रीय भारतीय भाषा में पढ़े हुए विद्यार्थियों को होता है, वो यहाँ भी होगा।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
भाषा का भी एक माध्यम बनेगा, एक बाधा बनेगी, राज्य बोर्ड के सिलेबस का बाधा बनेगी।
भाषा का भी फ़र्क आएगा। हम्म। हम्म।
तीसरी बात, अब इस पे आते हैं, सिलेबस वाली बात पे तो बिल्कुल क्लियर हो गया कि सिलेबस अलग होगा तो पहले प्राथमिकता किसको मिल गई?
हम्म।
जो उसी सिलेबस से पढ़ के आया, सीबीएसई से जो पढ़ के,
जो जो पढ़ा हुआ है सीबीएसई वाले कंपैरेटिवली ये एक अनुमान है कि वो ज़्यादा बेहतर करेंगे।
और जो अंग्रेजी माध्यम के होंगे।
जो अंग्रेज़ी माध्यम के होंगे। हम्म।
मैं ये कह रहा हूं कि मैं हिंदी का शिक्षक हूं, ठीक बात है कि मेरे यहाँ भाषा का बैरियर नहीं आएगा, फिर भी मैं कह रहा हूं हिंदी भाषिक क्षेत्र और गैर हिंदी भाषिक क्षेत्र से अगर कोई विद्यार्थी आया तो दोनों में अंतर होगा।
हम्म। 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 बिल्कुल होगा।
इसलिए बहुत ज़्यादा दबाव जो हम डालते हैं ना कि सब पूरा देश, एक देश, एक चुनाव, एक रंग, एक निशान, एक झंडा, ये जो वो वाला भाव है ना, कहीं कहीं मुझे लगता है शिक्षा पर इसका प्रयोग किया जा रहा है।
हम्म। <laughs> हम्म। हम्म। हम्म।
हम कुछ समस्याओं को तो सुलझा लेंगे, इसमें मैं सहमत हूं कि यह सेंट्रलाइज पैटर्न कई किस्म की क्षेत्रीय क्षेत्रीयता से पैदा हुई समस्याओं को तो सुलझाएगा, लेकिन नई समस्याओं को जन्म देगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी में फिर वो दूसरी बात हो रही थी, पहला ये कि आपने एग्जाम में ये दिया। अब दो तीन छोटे छोटे बिंदु में जोड़ता हूं।
हम्म।
अगर central univer central university entrance test होगा, 45 केंद्रीय विश्वविद्यालयों में होगा, मैं यह दावा करता हूं कि इनके लिए वह विद्यार्थी जिनके नंबर अच्छे हों या कम अच्छे हों, दोनों पहले इसकी तैयारी करेंगे।
हम्म। हम्म। आप कोचिंग इंस्टीट्यूट की तरफ जा रहे हैं।
एग्जैक्टली आप अलग से तैयारी कराएंगे विद्यार्थियों को कि हमारे विद्यार्थी को मान लीजिए जेएनयू या डीयू में पढ़ना है, एएमयू या इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पढ़ना है, तो उसको ये करना होगा कि भाई दसवीं से ही लग जाओ, इसकी तैयारी करो ताकि तुम्हें जेएनयू मिल जाए, डीयू मिल जाए।
हम्म। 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 <laughs> हाँ। तो जैसे हम देखते हैं कि आईआईटी के लिए तमाम तरीके के बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं और वो कई हज़ार करोड़ का एम्पायर है, जो उनका टर्नओवर है आप देखेंगे तो कई-कई हज़ार करोड़ों का टर्नओवर है।
बिल्कुल। हम्म, वो लाख करोड़ तक चला गया। हाँ
बहुत बड़ा एक कोचिंग का इंस्टीट्यूशन बन गए हैं। कोटा जैसे आप देखें, कोटा, मुखर्जी नगर, ये इलाके कोचिंग के लिए पूरे-पूरे जाने जाते हैं। तो ये इसकी संभावना होगी कि जो प्राइवेट कोचिंग वाले हैं, एक तो ये बाजार खूब फलेगा फूलेगा, क्योंकि आपको बीए करने के लिए भी पेपर देना है और उसके लिए आपको तैयारी करनी पड़ेगी, एक्स्ट्रा पैसा खर्च करना पड़ेगा। तो ये अतिरिक्त दबाव छात्रों पे भी रहेगा और ये खासकर जो इस तरह के जो इंस्टीट्यूशंस हैं इनको बढ़ावा देगा और फिर वही हाल होगा जो आज आईआईटी या नीट के पेपर की तैयारी करने के लिए होता है।
एग्जैक्टली, मैं एक और गहरी बात से
और ज्यादा बाजारू हो जाएगी अगर हम इसको सही भाषा में
हाँ, मैं यहीं आ रहा हूं कि एक गहरी बात से इस इस सवाल को समझा जाए। पहले थोड़ी देर पहले मैंने एक बात कही थी कि हमने जो एजुकेशन पैटर्न चुना है ना, वो परीक्षा केंद्रित, अंकपत्र केंद्रित है। कौन गोल्ड मेडल पा गया, उगते सूरज को सलाम किया जाता है। हमारे यहाँ नागार्जुन की एक बड़ी प्रसिद्ध कविता है, उन जो नहीं हो सके पूर्ण काम उनको प्रणाम। जो फेल हो गए, उस फेल होने के पीछे की सोशल, पॉलिटिकल, कल्चरल और इकोनॉमिकल वजहें होती हैं। हर व्यक्ति टॉप नहीं करता, लेकिन हमारे यहाँ टॉपर की पूजा होती है।
सही बात है।
एक बात, अब ठीक है, इसकी और भी वजह है कि सबकी पूजा नहीं हो सकती तो हम एक देवता चुन लेते हैं, लेकिन इस पूरे पैटर्न में जो पिछड़ जाता है उसके नंबर पहले भी कम आते थे बारहवीं तक, उसके नंबर इस एंट्रेंस में भी कम आ सकते हैं। ये लोग ये दावा कर रहे हैं कि हम उन्हें एक मौका दे रहे हैं कि भाई वो मेहनत करके इसमें अच्छे नंबर ले आ सकते हैं। अब मेरा सवाल है, जैसे मान लीजिए एक बहुत छोटी सी परीक्षा की तैयारी करी ना, बैंकिंग की तैयारी करी, वनडे एग्जाम बाद ग्रेजुएशन उसका मिनिमम एलिजिबिलिटी है, यानी सिलेबस वही पूछा जाता है जो ग्रेजुएशन तक पढ़ा है आपने, फिर कोचिंग की जरूरत क्यों पड़ती है? मेडिकल और इंजीनियरिंग दोनों फील्ड में पूरा का पूरा पाठ्यक्रम वही है जो बारहवीं तक विद्यार्थियों को पढ़ाया जाता है, फिर कोचिंग एम्पायर क्यों खड़े हुए? क्योंकि एक ऐसी रेस थी जिसमें सीटें कम थीं और लोग बहुत ज़्यादा थे। तो जब बहुत ज़्यादा लोग अप्लाई करेंगे किसी एक सौ सीटें, अच्छा पूरे पैंतालीस केंद्रीय विश्वविद्यालयों को मिला लीजिए, मैं अपने विषय से उदाहरण लेता हूँ, मेरा विषय हिंदी, इस समय दिल्ली विश्वविद्यालय के सारे डिग्री कॉलेज मिला लीजिए, पचास सीटें लगभग मान लें, अस्सी डिग्री कॉलेज, तो चार सौ सीटें, चार सौ सीटें हैं पूरे दिल्ली विश्वविद्यालय में बीए की। अब ये सीटें तो आप नहीं बढ़ाएंगे, अप्लाई कोई भी कर सकता है, रेस बड़ी हो गई कि नहीं? इस रेस में कौन आगे जाएगा तो कोचिंग एम्पायर खड़े होंगे। ये बिल्कुल वही पैटर्न है। यूपीएससी के लिए मिनिमम सिलेबस तो था ग्रेजुएशन का, लेकिन लाखों लाख रुपए फीस देकर के आज कौन आ रहा है कोचिंग में? मेडिकल और इंजीनियरिंग में जो कोटा, लखनऊ, बनारस और पटना से लेकर के इलाहाबाद और मुखर्जी नगर है, ये पूरा कोचिंग का तंत्र है। तो वही होगा कि आप किस घर में पैदा हुए हैं ना, उससे तय हो जाएगा कि आप कितनी दूर तक जाएंगे, ये तो बिल्कुल
कितनी दूर तक खासकर जो हम अवसरों की बात करते हैं कि एक तो आपको पढ़ाई लिखाई करने की, ऐसी कंपटीशन की तैयारी करने की, और ये जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं उसको तैयारी करने के आपके पास साधन है, आप सक्षम हैं उनको करने में, दूसरा आपको अवसर मिलता है।
हम्म,
तो ये अगर इस तरह का पैटर्न बेसिक एजुकेशन, क्योंकि बीए को, बीएससी, बीकॉम को तो एक तरीके का बेसिक एजुकेशन ही माना जाता है कि प्रोफेशनल कोर्स नहीं है कि भाई कम से कम आदमी इतना तो कर ले, डिग्री हासिल कर ले।
अब प्रोफेशनल नहीं है, बिल्कुल ठीक,
तो ये उन अवसरों को छीनने की तरफ भी बढ़ेगा कि भाई एक बड़ी जमात को बाहर कर दिया जाए जिनके पास अवसर ना हो, क्षमता ना हो, जो बेयर ना कर पाएंगे ये सब चीज़ें, वो बाहर हो जाएंगे एजुकेशन सिस्टम से।
बिल्कुल। आपका सवाल बहुत महत्वपूर्ण है सुमित जी, और इसकी वजह केवल ये सेंट्रल एंट्रेंस टेस्ट नहीं है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट।
हम्म, हम्म।
असल में अब हमारा देश शिक्षा को लेकर के वे नीतियां अपना चुका है, मैं कह रहा हूं अपना चुका है, सोच नहीं रहा है, वे नीतियां अपना चुका है जो वेलफेयर स्टेट की पूरे कॉन्सेप्ट के खिलाफ है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल।
कल्याणकारी राज्य की जिम्मेदारी ये थी कि आप एक मनुष्य की बुनियादी जरूरत क्या थी, रोटी कपड़ा मकान, वो एक किस्म की बुनियादी जरूरत है।
हम्म। हम्म।
दूसरे किस्म की जरूरत में शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार आता है, यानी शिक्षा सबसे प्राथमिक है।
हम्म। हम्म।
जैसे ही पेट भरेगा, शरीर पर कपड़ा आएगा, लोगों के सर पर एक झोपड़ी होगी, जिसके पास ये तीनों नहीं भी है वो भी वो ये जानता और समझता है, अगर उसकी चेतना है कि शिक्षा मुक्त करेगी इन सारी बेड़ियों से।
हम्म। वो भी। हम्म।
अब ये वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट क्या था कि किसी की जेब में पैसा है या नहीं, किसी की जाति बड़ी या छोटी नहीं कही जा रही है, किसी की भाषा ऐसी ना हो, किसी को क्षेत्र के आधार पर, किसी को किसी भी किस्म के आधार पर ऐसा ना हो कि पैदा होते ही तय हो जाए कि तुम कितना पढ़ाई पढ़ोगे और कौन सी पढ़ाई पढ़ोगे।
हम्म। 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 हम्म।
हम उस तरफ नहीं जा रहे थे।
हम्म।
हमने स्टेट बोर्ड और स्टेट नेशन ये सब मिल करके इंस्टीट्यूट खड़े करते थे कि आपकी जेब में पैसा नहीं है, फिर भी अगर आप में काबिलियत है, हुनर है, तो हम उसे विकसित करने के लिए हमारे यहाँ इसीलिए मानव संसाधन और विकास मंत्रालय था।
हम्म। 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 जिसे बदल दिया।
अब अब इसे शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया।
हम्म।
छोटी छोटी बातें होती हैं लेकिन अर्थ उसके गहरे होते हैं।
अर्थ गहरे होते हैं।
हमने जो मानव को संसाधन बनाना था, इसके दूसरा एस्पेक्ट भी था, वो कह रहे थे ऑब्जेक्ट मत बनाइए मनुष्य को, संसाधन मत बनाइए।
हम्म। हम्म।
हम अब तय कर रहे हैं कि इस पूरे जो नई शिक्षा नीति का पूरा चरित्र है, राज्य लगातार अपनी भूमिका पीछे खींच रहा है, राज्य अपना हाथ पीछे खींच रहा है, प्राइवेटाइज पैटर्न पर यह पूरी शिक्षा जा रही है।
हम्म। हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट का सीधा लिंक उससे है, लेकिन हाँ ये उसी का हिस्सा है। तो इसलिए ये तय हो जाएगा, चाहे वो बारहवीं किस बोर्ड से करके आए हैं आप, किस इलाके के रहने वाले हैं, अगर आप फर्स्ट जनरेशन लर्नर हैं, हिम्मत कौन कर पाता था जो मेडिकल इंजीनियरिंग में नहीं जाने के काबिल था, जो अपने बच्चों को यूपीएससी के लिए नहीं भेज सकता है, जो विद्यार्थी अपने को हिम्मत नहीं जुटा पाता है कि मैं बड़ा लक्ष्य देखूं, वो तो ग्रेजुएशन में आता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
यह हकीकत है कि नहीं?
हम्म। हकीकत है। हम्म।
जिसके पास भी थोड़ी क्षमता है, हुनर है और अवसर है, वो मेडिकल में जाएगा, वो इंजीनियरिंग में जाएगा, वो यूपीएससी क्रैक करेगा, वो बड़े ख्वाब देखेगा।
अवसर है। हम्म।
आपने इस परीक्षा के लिए ये काम कर दिया कि वही कोचिंग एम्पायर पूरा खड़ा हो गया, लाखों रुपए फीस दीजिए तो ग्रेजुएशन।
हम्म। हम्म। और देखिए, मेरे को मेरा एक डर इस लिए भी है क्योंकि हम एक ऐसे बैकग्राउंड से आते हैं जो सबसे ज़्यादा वंचित है।
हम्म।
मैं अपने घर का पहला ग्रेजुएट आदमी हूँ, उससे पहले लोग नहीं पढ़ पाए। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो किसी तरह शिक्षा के जो भी इंस्टीट्यूशन है वहाँ तक पहुँच पाते हैं, लेकिन जब पहुँच रहे हैं, अभी आप देखेंगे पिछले दिनों से हमारे काफ़ी बड़ी संख्या में लोग पहुँचे, खासकर ओबीसी कमीशन आने के बाद में, मंडल रिकमेंडेशन लागू होने के बाद में ओबीसी का भी बड़ा तबका आया।
हम्म।
तो जब हमारे आदमी पढ़ने लगे तो यूनिवर्सिटीज़ को प्राइवेट किया जा रहा है, नई एजुकेशन पॉलिसी, सरकारी जो शिक्षा प्रणाली थी, स्कूल खासकर, वो बर्बाद हुए कोविड काल में तो बहुत तबाह हो गए, और प्राइवेटाइजेशन की तरफ शिक्षा, जैसा आप बोल रहे हैं कि सरकार उधर धकेल रही है, तो ये सबसे ज़्यादा घातक तो हमारे समाज के लिए होगी, मुझे तो इस बात का डर है।
बिल्कुल। मैं यही कह रहा हूं कि जैसे ही राज्य अपनी जिम्मेदारी कम करेगा, राज्य ये कहेगा कि सबको शिक्षा देना मेरी जिम्मेदारी थोड़ी है,
हम्म। हम्म। पढ़ लो जिसके पास पैसे हैं।
आप एक ओपन रेस कर दिया।
हम्म। हम्म।
तो अब इस रेस में होगा क्या? देखिए साफ तौर पर ये बिल्कुल स्पष्ट बात है, एसर की रिपोर्ट आती है एनुअल, गवर्नमेंट भी उसको कंसीडर करती है कई बार।
हम्म। हम्म।
एसर की रिपोर्ट कहती है कि अभी भी ड्रॉप आउट रेशियो किसका सबसे ज़्यादा है?
हम्म।
इस फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स का, पहली पीढ़ी के लोग जो शिक्षा तक आ रहे हैं।
राइट।
और मैं पहली पीढ़ी जब कह रहा हूं तो उन 90 से पंचानवे फीसदी लोगों को एड्रेस कर रहा हूं जिनके घर में बुनियादी जरूरतें हमारा देश और राष्ट्र आज तक नहीं दे पाया कि वो अपने बच्चे को मजदूरी करने ना भेजें, किसी बच्ची की शादी मजबूरी में ना करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये मजदूरी और मजबूरी का जो तंत्र था उससे जो निकल पाया वही तो शिक्षा पाने जाता है।
हम्म। हम्म। वही तो जाता है, सही बात है।
सबको शिक्षा का अवसर नहीं है, नंबर एक बात।
हम्म।
अब धीरे धीरे चलो एक आर्थिक सामाजिक सुधार की बड़ी कोशिशें हो रही हैं।
हम्म।
भारत में संविधान लागू है, उसी संविधान की एक अगली कड़ी के रूप में मंडल कमीशन आया, उच्च शिक्षा तक आरक्षण आया।
हम्म। हम्म।
पहली बार एक व्यवस्थित तौर पर उसी असर की रिपोर्ट, और तमाम लोग कहते हैं कि वंचित शोषित जमात की पहली पीढ़ी व्यवस्थित तौर पर 90 के बाद आना शुरू हुई।
हम्म। बिल्कुल।
और जैसे ही 90 के बाद इधर वंचित शोषित 90 फीसदी आवाम आना शुरू हुई, राज्य अपनी भूमिका शिक्षा से कम करना शुरू कर देता है।
हम्म। हम्म, मतलब जब हम नहीं थे तो तब ठीक था, हमारी एंट्री हो गई तो फिर
हाँ, क्या यह संयोग है या प्रयोग है? मैं तो पूछता हूं लोगों से और समाज से पूछता हूं।
<laughs> हम्म। हम्म।
विचार तो आपको करना है ना, नेता की कुर्सी आएगी चली जाएगी।
हम्म।
विचार करिए, नव उदारवादी नीतियां, मंडल आंदोलन, कमंडल आंदोलन और शिक्षा नीति, और उसका परिणित है।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं 86 में शिक्षा नीति बनी थी। अब आखिरी में एक बड़ा महत्वपूर्ण बिंदु है, उस पर मैं बात करना चाहता हूं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसी वंचित शोषित जमात से जोड़िए, पैरेलल क्या हो रहा है, प्राइवेटाइजेशन अब तो हर तरफ मौद्रीकरण कह दिया गया, सुनने में खूबसूरत लगता है कि मुद्रा पाने का सोर्स है।
हम्म। हम्म। हम्म।
शिक्षा क्या मुनाफा का व्यापार होती है?
हम्म।
क्या बाकी जगहों से मुनाफा कमाने के लिए देश अपने नई पीढ़ी के बच्चों के भविष्य को बेचने की बात करेगा?
हम्म।
आप नई शिक्षा नीति में क्या लाए हैं?
हम्म।
Graded autonomy, board of governors.
hmm.
Graded autonomy कहती है कि जैसे जैसे आपको नैक की रैंकिंग में ऊपर जाना है, मैं हर एजुकेशन का भी रेफरेंस ले रहा हूं।
हम्म।
ग्रेडेड ऑटोनॉमी ये कह रही है कि तीन ग्रेड, वर्ण व्यवस्था में जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, वैसे शिक्षा व्यवस्था में तीन ग्रेड होंगे, grade C, grade B, grade A.
हम्म। हम्म।
C grade का वो होगा जिसे राज्य पैसा तो देगा मगर वहां पे कुछ होगा नहीं, सामान्य ढंग से वो इंस्टीट्यूट चलेगा और उस इंस्टीट्यूट पर दबाव होगा कि बी ग्रेड का जल्दी से शिफ्टिंग हो जाए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
बी ग्रेड में जाओ, बी ग्रेड में कुछ पैसा सरकार देगी और कुछ सेल्फ फाइनेंस कोर्सेज होंगे, नीचे वाले ग्रेड से बेहतर शिक्षा मिलेगी, बेहतर संसाधन होंगे, बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर होगा।
हम्म। हम्म। आसान भाषा में मैं कहूँ तो यहाँ एक कोर्स के लिए पाँच हजार देने थे तो वहाँ पचास हजार देना पड़े।
पचास हजार देना होगा, बिल्कुल यही फर्क है।
हम्म, ये फर्क आएगा।
और बहुत सारे फर्क होंगे, यहाँ पढ़ाई नहीं होती, वहाँ थोड़ी बेहतर पढ़ाई होगी, यहाँ आपके नज़दीक विश्वविद्यालय होगा, स्कूल डिग्री कॉलेज होगा, वहाँ थोड़ा दूर होगा।
हम्म। हम्म।
और तीसरा जो वर्ण व्यवस्था का सबसे ऊपर सवर्ण पर है वो कौन है?
टॉप पे। हम्म। हम्म।
ए ग्रेड का इंस्टीट्यूट। ग्रेडेड ऑटोनॉमी समझिए, ए ग्रेड का इंस्टीट्यूट ये मान लिया जाएगा कि आप सर्वश्रेष्ठ हैं, आपको ऑटोनॉमस किया जाता है, स्वायत्त किया जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
स्वायत्तता सुनने में तो अच्छा लगता है कि स्वायत्तता तो वही है कि आ, एक देश में सेकुलरिज्म गाली बना दी जाए, बौद्धिक होना गाली बना दी जाए, वैसे ही स्वायत्तता उल्टा हो गया है।
हम्म। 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 उल्टा हो गया।
स्वायत्तता का मतलब ये कि अब स्टेट आपको पैसा नहीं देगा, आप सेल्फ फाइनेंसेस कोर्सेज ले आइए और हेफा एक तंत्र बनाया जाएगा जिससे आप लोन लीजिए।
हम्म। अच्छा।
इंस्टीट्यूट लोन लेगा कि आप हमें इतना पैसा दीजिए केंद्र सरकार, हम आपको इतने साल में वापस कर देंगे।
हम्म। हम्म।
तो सारी फीस जो यहाँ पचास हजार आप पाँच हजार बताई, बी ग्रेड में पचास बताई, यहाँ सीधे पाँच लाख से दस लाख हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
नई शिक्षा नीति यहाँ आपको ले आ रही है। आप कह रहे हैं विदेश, और बहुत सारे क्लॉज तो दिखाने के लिए होते हैं ना हाथी के, कि भाई ड्रॉप आउट रेशियो हम कम करेंगे, क्षेत्रीय भाषाओं का विस्तार देंगे, दसवीं और बारहवीं का बोर्ड एग्जाम का जो दबाव था उसको कम करेंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये जो करेंगे वो छोटे छोटे स्कूलों को कम करके क्लोजर और मर्जर की पॉलिसी के तहत स्कूलों को मेटा स्कूल में पैंतालीस हजार डिग्री कॉलेज को बीस साल में कम करके पंद्रह हजार डिग्री कॉलेज में आपको नए डिग्री कॉलेज खोलने थे,
हम्म। मतलब नए खोलने थे, जहां कॉलेज नहीं है वहां खोलो, स्कूल खोलो।
खोलो
हमें आगे जाना था, ये पीछे धकेल रहे हैं।
गुणवत्ता के नाम पर कि हम श्रेष्ठ शिक्षा देंगे, तो श्रेष्ठ की जरूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। श्रेष्ठ की जिम्मेदारी, लेकिन जैसे हम हम जैसे देखें कि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर हैं, बाकी जो उनके जो टीम के लोग थे जिन्होंने संविधान बनाया, उनका ये सपना था कि भारत जब मुल्क बनेगा तो उस मुल्क में सबको समान अवसर और शिक्षा बुनियादी एक ज़रूरत के तौर पे देखा। बाद में आप देखेंगे तो राइट टू एजुकेशन भी बना, संवैधानिक अधिकार दिया गया।
हम्म, बिल्कुल।
तो ये तो सरकार की जिम्मेदारी है, संवैधानिक जिम्मेदारी भी है कि भाई आप अच्छी शिक्षा दो, उसके लिए खर्च करो।
हम्म।
ये संवैधानिक अधिकारों के खिलाफ भी हमला हो रहा है और अपनी जिम्मेदारियों से भागने का भी हो रहा है। तो इसको सरकार की भूमिका को कैसे देखते हैं? ये जानबूझ के हो रहा है या जो हम जिस विचारधारा की बात करते हैं कि भाई एक खास वर्ग को पढ़ने के अधिकार से रोक दें, इसके पीछे वो वैचारिकता है, इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, विचार तो निश्चित रूप से होता है। मैं तो आपके दर्शकों के ज़रिए एक संदेश देता हूँ कि ज़रा आप भी खोजें ना, सारी बात हमसे क्यों बुलवाते हैं कि कौन इसके पीछे, पहचानिए कौन इसके पीछे।
हम्म। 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 हम्म।
उदाहरण मैं देता हूँ, दो लोगों का नाम, बाबा साहब का नाम आपने लिया, मैं ज्योतिबा फूले का नाम लेता हूँ।
हम्म। हम्म।
ज्योतिबा फूले किसानों और की लड़ाई के साथ साथ जो सबसे महत्वपूर्ण लड़ाई लड़ रहे थे, शिक्षा की लड़ाई थी।
शिक्षा की लड़ाई लड़ रहे।
सावित्रीबाई फूले, फातिमा शेख, ज्योतिबा फूले, उस्मान शेख।
हम्म।
केंद्र में क्या था? शिक्षा।
शिक्षा।
लड़ किससे रहे थे? स्टेट से।
हम्म।
चाहे भले वो अंग्रेजों का दौर था, लेकिन वो लड़ किससे रहे थे?
हम्म।
पूरे स्टेट के पावर स्ट्रक्चर से लड़ रहे थे कि भाई लिबरेट करने का काम शिक्षा करती है।
जी। हम्म।
शिक्षा डिग्री का नाम नहीं होता।
हम्म।
डिग्री का नाम होता तो हम माथे पर डिग्रियां लगा करके घूमते और देश का प्रधानमंत्री सबसे बड़ी डिग्री वाला व्यक्ति बनता।
हम्म। <laughs>
अंबानी अडानी की डिग्री पहले चेक होती। डिग्री से आप क्या देख रहे हैं?
हम्म। हम्म।
खेल में डिग्री देखी जाती क्या? राजनीति में देखी, इसके अच्छे भी डिग्री देखनी भी नहीं चाहिए। मैं इसके हिमायती नहीं हूँ कि पढ़ा लिखा व्यक्ति प्रधानमंत्री बने, अरे अनपढ़ भी बने, लेकिन जब केवल आपने शिक्षा को डिग्री तक महरूम कर दिया, डिग्री तक आपने रोक दिया, तो यही हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब दूसरे व्यक्ति का नाम, इसकी लड़ाई लड़ी ज्योतिबा फूले ने, और उन्होंने कहा कि शिक्षा मुक्ति का द्वार है।
हम्म।
बाबा साहब का एक जिक्र वाक्य का कर रहा हूं, उन्नीस सौ तीस चालीस का वक्त होगा। उस समय Bombay assembly, Bombay legislative assembly में बाबा साहब एक, एक भाषण देते हैं और प्रपोजल देते हुए, आंकड़े देते हुए कहते हैं कि आप स्टेट इन सारे गरीब लोगों से टैक्स के नाम पर इतना वसूल रहा है और उनको देने के नाम पर ये दे रहा है, उसमें भी शिक्षा वो है जिस पे उस समय बाबा साहब कह रहे थे कि एक फीसदी से भी कम खर्च कर रहा है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
इस देश में झूठ फैलाया गया है कि गरीब आदमी टैक्स नहीं देता। डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स दोनों होता है। एक मजदूर जब दिया सलाई खरीदता है ना तो भी टैक्स देता है।
हम्म। टैक्स देता है।
तो सारा पैसा सरकार के पास आया, सरकार उसको क्या दे रही है?
हम्म।
सड़क, बिजली, पानी और चमचमाते राजमार्ग, एलिवेटेड रोड। विकास का मतलब ये नहीं होता। इस देश में लोगों को पागल बनाया जा रहा है कि हम विकास के नाम पर सड़कें, बिजली, पानी दे रहे हैं, वो जरूरत है, और छीन क्या रहे हैं?
हम्म। हम्म।
शिक्षा।
हम्म।
इसलिए वो बात आपकी बिल्कुल सही है, मैं यहाँ सहमत हो रहा हूँ। चाहे नई शिक्षा नीति हो, चाहे नए स्कूलों को खोलने, नए डिग्री कॉलेजों को खोलने की बजाय राज्य अपनी भूमिका पीछे करे, अंबानी अडानी, और उदाहरण दे रहा हूँ Sumit ji, Lovely Professional University, Ashoka Galgotia खुले हुए हैं।
हम्म। हम्म।
साँच को आँच का, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। अरे जाके देखिए वहां किनके घरों के बच्चे पढ़ रहे हैं।
हम्म। सही बात है।
पांच लाख दस लाख फीस है ग्रेजुएशन की, और कौन पढ़ा रहा है कौन पढ़ रहा है, रिपोर्ट जारी करो, 99% वो लोग हैं जो शोषक वर्ग से आते हैं।
हम्म। जी बिल्कुल बिल्कुल।
इसलिए नई शिक्षा नीति या ये सेंट्रलाइज, कोई भी सेंट्रलाइज पैटर्न तब तक फेल है जब तक कि लोगों के बीच जो डिस्क्रिमिनेशन के इंडेक्स है उनको आपने खत्म नहीं किया।
हम्म। हम्म।
एक व्यक्ति जहां स्कूल में मास्टर नहीं है, डिग्री कॉलेज में कभी क्लास नहीं चली, डिग्री मिल गई उसे कि तुम ग्रेजुएट हो गए, तुम बारहवीं पास कर गए, दसवीं पास।
हम्म।
अरे इंफ्रास्ट्रक्चर आप बना नहीं रहे हो। आप इस देश में हम लोग नारा लगाते हैं कि शिक्षा पर जो खर्चा हो बजट का दसवां हिस्सा हो, बजट का दसवां हिस्सा खर्च करते छोटी छोटी समस्याएं अपने आप सॉल्व हो जाती।
हम्म। जी।
Central university admission entrance test या नई शिक्षा नीति, ये जितना अच्छा देखने में लग रहा है उससे कई गुना ज़्यादा भयावह है।
हम्म।
जो पहले से कमज़ोर और हाशिए पर है उनको और शिक्षा से दूर करने की ये नीतियां हैं।
हम्म।
इंक्लूसिव कह करके एक्सक्लूसिव बनाया जा रहा है, इसलिए ये वो नीतियां हैं जो मनुस्मृति तक ले जाती हैं।
बिल्कुल। और यहाँ मतलब देखिए अभी दर्शकों के जहन में एक सवाल उठ रहा होगा कि भाई एजुकेशन सिस्टम तो ख़राब हो गया है, स्कूल देखते हैं हम, कॉलेज देखते हैं तो कहते हैं बहुत अच्छा एजुकेशन सिस्टम नहीं है, अब इसमें सुधार किया जाना चाहिए और सुधार के नाम पे ये सारी चीज़ें आ रही हैं। यहाँ मैं थोड़ी एक बात जोड़ना चाहता हूँ कि इन एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को चला कौन रहा है? आप 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर जब देखेंगे तो वो कौन है?
हम्म।
सवर्ण। भारत में आज तक मेरी जानकारी के मुताबिक तो कोई शिक्षा मंत्री दलित नहीं हुआ है, कोई दलित शिक्षा मंत्री नहीं रहा है हमारे देश में।
हम्म बिल्कुल।
जितने भी टॉप इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो आईआईटी हों या इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस हो, जितने भी ये बने हुए हैं, सब के सब के जो डीन डायरेक्टर बने हुए हैं वो सवर्ण हैं। भारत को चलाने वाले जो ब्यूरोक्रेट हैं वो 89 पिछली बार बनाए थे, सारे सवर्ण थे।
हम्म।
तो ये चलाने वाले यही लोग हैं, सवर्णों के हाथ में पूरी की पूरी उसकी बागडोर है, इन्होंने ही एजुकेशन को बर्बाद किया है। तो जिम्मेदारी इन पर डालनी चाहिए, ना कि बाकी लोगों पे जो डाल दिया जाता है कि भाई अब तो आरक्षण की वजह से ये बेकार मेरिट के लोग आए कि इनमें मेरिट नहीं है।
हम्म।
तो क्या इनसे सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए समाज को कि भाई आप जिम्मेदार हैं तो इस देश में जो शिक्षा व्यवस्था की ऐसी हालत हुई है वो क्यों हुई है? आप, आप उसका जवाब दें।
बिल्कुल, देखिए एक मकान में आपने किसी ने कब्जा कर लिया, पचास साल साठ साल वो मकान में रहा, मकान जर्जर होने लगा, तो उसके बाद जो बाकी लोग उस मकान के हिस्सेदार थे जिनको रहने नहीं दिया, धीरे धीरे जब वो लोग आने लगे तो अभी वो लोग आए नहीं, तब से कह रहे हैं कि आपकी वजह से मकान गिर रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
यूक्रेन में आपका बच्चा मर गया, किसी का मरना दुखद है, नहीं होना चाहिए ऐसा, लेकिन उस मौत की घड़ी में आपको आरक्षण को गाली देना याद आ गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस देश में अभी महीने भर के भीतर ये हुआ है ना, आपने कहा कि आपके यहाँ आरक्षण है इसलिए काबिल लोगों को विदेश जाना पड़ रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
अरे इतना आसान है, एक गरीब व्यक्ति जिसके पास कुछ नहीं है, रिक्शा चलाने वाला, उसके बच्चे को शिक्षा नहीं मिल रही है आरक्षण की वजह से।
हम्म। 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 हम्म।
ये जो जहर भरा है वो किसके लिए भरा है? आप, और मैं आंकड़े जोड़ देता हूँ, 2018 तक के आंकड़े हैं, राज्य विश्वविद्यालय और केंद्रीय विश्वविद्यालय दोनों जोड़ लीजिए, पाँच सौ छियानवे आरटीआई के आंकड़े हैं।
हम्म।
पाँच सौ छियानवे कुलपतियों में से छह दलित थे, छह आदिवासी थे, छत्तीस पिछड़े थे, साढ़े पाँच सौ सवर्ण थे, और साढ़े पाँच सौ में पाँच सौ एक ही तबके के लोग थे।
हम्म। हम्म। सवर्ण थे। एक ही जाति के, हाँ।
सवर्णों में भी सबको नहीं मौका है, एक है जो मुख से पैदा हुआ है।
सबको नहीं मिला है। <laughs> हाँ, हाँ, मुख से पैदा होने वाला है।
तो
तो ये सवाल उठता है कि जब देश में ये सवाल उठता है कि भाई दुनिया की टॉप हंड्रेड, टॉप टेन, टू हंड्रेड टॉप जो यूनिवर्सिटीज हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ भारत की कोई यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन नहीं है, तो जिम्मेदारी तो आपकी है, कमान आपके हाथ में, तो आप जिम्मेदार हुए उसके लिए।
हम्म, बिल्कुल, मैं ये कह रहा हूँ ना कि हमने सुमित जी खुले मन से शिक्षा जैसे जरूरी सवालों पर भी बात नहीं की।
हम्म। हम्म।
छोड़ दीजिए आरक्षण की समझदारी, छोड़ दीजिए सामाजिक न्याय, लैंगिक न्याय, आर्थिक न्याय, हम तो नागरिक बोध कहाँ पैदा कर पा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
शिक्षा तो बड़ी कीमती चीज, अनमोल चीज थी ना, कीमती भी नहीं छोड़िए। शिक्षा को इस तरह बर्बाद करना इंक्लूसिव नेशन बिल्डिंग प्रोसेस के खिलाफ है, राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया के खिलाफ है।
हम्म। हम्म।
हमारी टेक ये है।
बिल्कुल।
हम तो ये सवाल पूछते हैं कि भाई सोने की चिड़िया तो आप थे, आपके यहाँ वायु उड़ी विमान गगन के ऊपर युद्ध कर रहे थे भक्ति काल में, आपके यहाँ तो उड़न तस्तरी चल रही थी और आधुनिक यान विज्ञान में आप पिछड़ गए, गाय गोबर में खोजना पड़ रहा विज्ञान।
हम्म। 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 पिछड़े, हाँ, वो आरक्षण की वजह से नुकसान हो गया।
वो वही वही वो दलितों पिछड़ों की वजह से आरक्षण तो बाद में आया, जला दिए और ब्राह्मणों को सोचने नहीं दिया।
<laughs> हाँ, इनके रिसर्च पेपर जला दिए। <laughs>
कई बार हम लोग जब ऐसी बातें करते हैं ना तो जो देखता है वो सोचता है कि ये लोग जातिवादी हैं, जातिवादी बात।
हाँ।
भाई आप भी एक बार सोचें ना कि इस देश में सबको शिक्षा मिले, रिक्शे चलाने वाले मजदूर, गटर साफ करने वाले को, खेती किसान, भूमिहीन किसान, इनके बच्चों की शिक्षा की बात करना क्या देश विरोधी बात है?
<laughs> हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और कौन लोग थे जिनकी वजह से इनको शिक्षा मिली नहीं मिली? नंबर एक बात।
हम्म।
कौन लोग वो नीतियां बना रहे हैं जिनकी वजह से अब इनके बच्चे और शिक्षा से दूर होंगे?
दूर हो जाएँगे।
ये सवाल तो राष्ट्र का सवाल है।
हम्म।
इसलिए ये वही लोग हैं जो नहीं चाहते इस देश को upper caste, upper class, male Hindu हेजमनी वाला राष्ट्र बनाने वाले लोग शिक्षा से डरते हैं।
हम्म।
वो डरते हैं कि जो लोग उनसे गुलाम थे, उनके गुलाम थे, पढ़ लिख करके उनको आंख में आंख दिखा करके सवाल पूछते हैं।
हम्म।
इसलिए नई शिक्षा नीति लाओ, लोग समझेंगे ही नहीं। जब तक आप समझेंगे तब तक देर हो जाएगी, आपके बच्चे का भविष्य खत्म हो गया।
नुकसान हो जाएगा, बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा।
इसलिए ये बहुत मेजर ड्रॉबैक है। एजुकेशन रिफॉर्म के नाम पर एजुकेशन को डिस्ट्रॉय करना है।
हम्म।
एजुकेशन रिफॉर्म का सोल्यूशन मैं देता हूँ, दस परसेंट बजट लगाओ, नए शिक्षक, जितने वैकेंसीज खाली हैं सरकारी विश्वविद्यालय से लेकर सरकारी स्कूल तक शिक्षकों की नियुक्ति करो, उनकी इमारतें ठीक करो, बच्चे के घर के करीब तक स्कूल, विश्वविद्यालय और डिग्री कॉलेज हो, हर राज्य में हर जिले में जेएनयू डीयू बनाने की शुरुआत करो।
हम्म। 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 पहुंचाओ। हम्म।
देखो ये राष्ट्र न बदल जाए तो कहना। आप कहोगे पैसा नहीं है, हर चीज के लिए आपके पास पैसा है, शिक्षा के लिए नहीं है।
हम्म। हम्म।
इसलिए इस तरह के प्रावधान उन लोगों को शिक्षा से और दूर कर देंगे जो लोग पहले से शिक्षा से दूर थे।
हम्म। हम्म। आखिरी सवाल ले रहा हूँ, बहुत दिलचस्प चर्चा रही, आपने बहुत अच्छे से जवाब दिया। मुझे उम्मीद है कि जो दर्शक इसको देख सुन रहे हैं उनकी एक राय बनी होगी कि भाई शिक्षा किस तरह से गुलामी को तोड़ती है, लेकिन फिर से गुलाम बनाने की कोशिश है। और ये मैं आपको डराने के लिए नहीं कह रहा, ये हकीकत है। हम लोग बहुत मुश्किलों से पढ़े हैं, हम जानते हैं, लेकिन अब अपनी जनरेशन को हम पढ़ा पाएंगे या वो आगे कुछ कर पाएंगे, वो अंधकार में जब हम उसको देखते हैं तो तकलीफ होती है। डॉक्टर साहब, मैं ये जानना चाहता हूँ आखिरी सवाल के तौर पे कि ये जो तकलीफ़ें हम जिसके बारे में जिक्र कर रहे हैं, शिक्षा की बदहाली पर, सरकार के जो नए नियम आए हैं उन पर, इसका जो प्रतिकार है वो समाज से उस तरह से नहीं देखते हम कि भाई जो सिविल सोसाइटी है वो कोई बड़ा आंदोलन करे या सरकार से सवाल उठाए कि भाई आप जो हैं शिक्षा को इस तरह से बाजारू नहीं बना सकते, इतनी दुर्गति शिक्षा की नहीं कर सकते। तो क्या एक जन आंदोलन की तरफ बढ़ता हुआ देखते हैं भारत को, या उसकी भूमिका को देखते हैं कि अब वो वक्त है या आने वाले दिनों में वो वक्त आएगा जब शिक्षा को लेके कोई आंदोलन होगा भारत में, या फिर वो मतलब कहीं और ही जाएगी ये बात?
मैं निराशावादी नहीं होना चाहता, ना उम्मीदी से लाख बेहतर है एक उम्मीद दागदार सही, मगर मैं ना उम्मीद हूँ।
हम्म। हम्म।
जिस देश में एक फिल्म को दिखाने के नाम पर अप्रत्याशित तौर पर हिंसा, नफरत भरी जा रही हो और लोग कामयाब हो रहे हो, उस देश में मैं शिक्षा के लिए किसी जन आंदोलन की उम्मीद में नाउम्मीद हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
पहली बात ये इसलिए भी है कि मैं इसका सारा दोष वो लोग, उन लोगों पर नहीं दे रहा हूं जो नफरत का व्यापार कर रहे हैं, सियासत कर रहे हैं और दूसरी तरफ शिक्षा रोजगार से आपके बच्चों के हक को छीन रहे हैं। सारा दोष उनका नहीं है, दोष समाज का भी है, दोष हमारा भी है।
हम्म।
हम ये बात लोगों को समझाने में नाकामयाब हैं कि शिक्षा की अहमियत क्या है। आज ज्योतिबा फूले होते, पेरियार होते, बाबा साहब होते, डॉक्टर लोहिया होते, ये सारे विचारक जो पूरी सामाजिक न्याय की विरासत है, सामाजिक न्याय की लड़ाई क्या केवल आरक्षण की लड़ाई है? छोड़ दो आरक्षण, नहीं चाहिए आरक्षण, इक्वल प्लेइंग फील्ड। तुमने शिक्षा में अपना एसआर की रिपोर्ट देखो, 90% तो कब्जा उन्हीं लोगों का था और 10% में 90% लोग हैं।
हम्म। जी।
इसलिए सामाजिक न्याय यहां है, आरक्षण को बदनाम करके गाली दे करके नहीं है।
हम्म। हम्म।
पहली लड़ाई, अगर ये सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़नी है इस देश को, और खासकर दलित, पिछड़े, आदिवासी, पसमानदा लोगों को, महिलाओं को, शिक्षा के सवाल पर चिंतित होइए।
हम्म।
नंबर एक बात, जो चिंतित नहीं है, इसकी वजह सुमित जी ये है कि जैसे रोजगार पर फिर भी कोई आंदोलन बन सकता है, फिर भी नहीं बन पा रहा है, जबकि रोजगार पर तो आंदोलन हो जाना चाहिए, क्योंकि नौकरी मिलती तो रोज पैसा मिलता, आपके सामने उसका असर दिखता, आपके परिवार को और संपत्ति मिलती।
हम्म। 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 जी। जी।
शिक्षा मिलने और न मिलने का असर तो सालों बाद दिखता है।
हम्म।
शिक्षा वह चीज है जिसका असर तुरंत नहीं दिखता है, इसलिए लोगों को समझ में ही नहीं आता कि आपसे क्या छीन लिया गया।
हम्म।
इसलिए जो शातिर है ना, वो शिक्षा पर काम कर रहा है। जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जैसा शातिर कोई दिमाग रखता है ना, वो 1925 से जिस एक जगह पर काम कर रहा है कि एजुकेशन पैटर्न बदल दो, बाल नरेंद्र को सिलेबस में ले आओ, भगवा झंडा तालाब में गया तो बाल नरेंद्र मगरमच्छ से लड़ करके भगवा भी ले आए और मगरमच्छ के बच्चे को भी ले आए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये हमारे सिलेबस में लग रहा है, नई शिक्षा नीति में लग रहा है।
हम्म। जी। हम्म।
सवाल ये है सुमित जी कि समाज नहीं समझ पा रहा है तो समाज भी दोषी है, और समाज को समझाने वाली जिम्मेदारी जिन लोगों पर थी, इन विश्वविद्यालयों पर थी, डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर पर थी, जितने लोग हमारे थे राष्ट्र में तो सारे लोग थे ना, कौन सा राष्ट्र आपने बनाया?
हम्म। जी।
इसलिए मेरा मेरा मा, मानना यह है कि शिक्षा को लेकर के तो आंदोलन होना मुश्किल है। मेरी उम्मीद और मेरी हसरत यह है कि आंदोलन हो। शिक्षा, आपकी नौकरी नहीं मिलेगी ना तो एक दो व्यक्ति बर्बाद होगा, एक दो परिवार बर्बाद होगा।
हम्म।
नई शिक्षा नीति, कंबाइंड एंट्रेंस टेस्ट, ऑनलाइन सारा मैटर होना, ऑनलाइन में कंप्यूटर पर एग्जाम होना है सुमित जी, सारे ये जो एंट्रेंस टेस्ट होंगे ये कंप्यूटर पर होंगे।
जी। हम्म।
किनके घरों के बच्चे कंप्यूटर फ्रेंडली हैं? ये कंप्यूटर के सेंटर, कोचिंग सेंटर गांव में बनेंगे। मेरे आजमगढ़ में कितने कोचिंग सेंटर बनेंगे?
हम्म।
आपके हरियाणा में, बिहार में, उड़ीसा, झारखंड, उधर इंटीरियर में कोई कोचिंग सेंटर, कोई कंप्यूटर सेंटर बनेगा क्या?
हम्म।
तो आपकी पहुंच से दूर है। ये वो रेस है जिसमें आपको दौड़ने से पहले आपके पैर में लोहे का जूता पहना दिया गया, आपको वो जूता दिख नहीं रहा है।
हम्म।
इसलिए मैं चाहता हूं कि इस देश में लोग जानें कि शिक्षा बर्बाद हो गई तो कुछ भी नहीं बचेगा, न सामाजिक न्याय बचेगा, न कोई सामाजिक बोध बच-, बचेगा, न राष्ट्र बचेगा।
हम्म।
इसलिए शिक्षा पर कोई आंदोलन खड़ा हो तभी ये समाज बच पाएगा।
देखिए, अ, अगर आंदोलन होगा तो भविष्य सुरक्षित रह पाएगा। और इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है कि शिक्षा के बिना खासकर दलित बहुजन बैकग्राउंड से आने वाले लोगों का कोई भविष्य है नहीं। लेबर क्लास के तौर पे आपको तैयार किया जाएगा, लेकिन अधिकारी वर्ग, कर्मचारी वर्ग के तौर पर आपको बाहर करने की कोशिश है। पढ़ लिख ना सकें, अपने अधिकारों के प्रति जागरूक ना हो सकें, अच्छी रोजगार हासिल करके अपने परिवार को, अपने गांव देहात को सबल ना बना सके, उससे रोकने की कोशिश के तौर पर मैं इस पूरी नीतियों को और इस पूरे षड्यंत्र को देखता हूँ। आपका इस बारे में क्या कहना है? डॉक्टर साहब ने जो बातें समझाई उससे आप इत्तेफाक रखते हैं तो अपनी राय रखें। शिक्षा पर डॉक्टर साहब के साथ हम लगातार काम कर रहे हैं। हमने यूनिवर्सिटी स्पेशल सीरीज भी चलाई थी जिसमें डॉक्टर साहब ने खुद बताया था कि कैसे आप अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स जो हैं वो उसमें एडमिशन ले सकते हैं।
हम्म,
तो देखिए, हम शिक्षा को लेके जो है काम कर रहे हैं, तो ये अब जो फैसले आ रहे हैं उससे और पर्सनल भी तकलीफ हो रही है हमको।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बदल गया, जो हम बोले थे वो गलत हो गया।
हम्म।
और आखिरी एक छोटा सा पॉइंट सुमित जी रह गया था, लेटरल एंट्री तो एजुकेशन में आ गई है।
जी। हम्म। हाँ जी, हाँ जी, हाँ।
वो जो यूजीसी, नेट, जेआरएफ, पीएचडी, ये सब करके एक काबिल प्रोफ-, मैं फिर से कह रहा हूँ, काबिल होने का मतलब डिग्रियां नहीं है, लेकिन फिर भी एक व्यक्ति को ट्रेंड किया जाता है एजुकेशन सिस्टम में, और वो ट्रेंड होकर के वो व्यक्ति एक बेहतर गुणवत्तापूर्ण निःशुल्क शिक्षा के लिए एलिजिबल होता है।
हम्म। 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 जी, जी।
एक शिक्षक बनना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन आप लेटरल एंट्री पीएचडी ना किए हो तो भी, आप यूजीसी नेट जेआरएफ नहीं है तो भी आप आइए पढ़ाइए।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो ये सब कुछ बेचना ही तो है।
हम्म।
एक डॉक्टर खराब हुआ ना तो मरीज का नुकसान करेगा, एक इंजीनियर खराब हुआ तो एक इमारत का नुकसान करेगा, एक प्रोफेसर खराब होगा, हाँ थोड़ी जान जाएगी ना, एक प्रोफेसर खराब हुआ तो पीढ़ी की पीढ़ी बर्बाद कर देगा।
हम्म। और कितनों की जान लेगा। हम्म। सही बात। बर्बाद हो जाए।
आप शिक्षा के वहां पर खड़े हैं जहां सब कुछ बर्बाद हो।
हम्म। और उस लेटरल एंट्री में भी एक्सक्लूसिव जिनको नौकरियां मिलेंगी वहाँ रिजर्वेशन नहीं, सिर्फ सवर्णों को, क्योंकि यूपीएससी में लेटरल एंट्री में हमने ये बात देखी, जितने लोगों को सेलेक्ट किया सारे के सारे सवर्ण, और सवर्णों में भी एक दो जातियां सबसे ज्यादा जो मुख से पैदा हुए हैं, वो, अ, मुख से पैदा होने वाले लोगों को ही सारी की सारी सुविधाएं और तमाम तरीके के साधन दे दिए जाएं, और जो बाकी शरीर के हिस्सों से पैदा हुए उनको वहीं पर कुचल दिया जाए, उसकी तरफ ये पूरी की पूरी कोशिश है।
नो रिजर्वेशन, बिल्कुल 340 सारे सवाल।
इस पूरी चर्चा पर आपका क्या कहना है, इस विषय में, शिक्षा के विषय में आप क्या सोचते हैं, उस पर अपनी राय दें और हमारे इस वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि इससे मुझे लगता है कि आपको एक राय बनाने में आसानी होगी। इस वीडियो में इतना ही साथियों, फिर किसी वीडियो में मुलाकात होगी। तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
बहुत धन्यवाद सुमित जी।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया।